So welcome back to Free Era और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Shrey YT, Gyan Gaming, Desi Gamer और Skylord के बारे में और भी काफ़ी हिडन चीज़ों के बारे में जो आपके सामने अभी तक शायद ना आई हो। तो रिसेंटली आपने भी काफ़ी जगह पे देखा होगा कि क्या Shrey yt झूठ बोल रहे कि उन पर तीन स्ट्राइक आया था क्योंकि वो अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड किए थे। और यहाँ पर काफ़ी लोगों का कहना यह है कि क्या ये जो सारा जो कॉन्ट्रोवर्सी हुआ था क्या वो स्क्रिप्टेड था या फिर रियल था। आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं और बताने वाले हैं कि इसमें क्या सच है और क्या झूठ है। तो पहले आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बता देता हूँ जो इस कंट्रोवर्सी में दबी रह गई, मतलब इतनी सामने नहीं आई। और ऐसे ही मैं आपको पल पल के यहाँ पे अपडेट देता रहूंगा। जो भी फ्री फायर कम्युनिटी में चलेगा आपको सबसे पहले मेरी वीडियो में पता लग जाएगा कि फ्री फायर कम्युनिटी में अभी क्या कुछ चल रहा है, या फिर इस कंट्रोवर्सी में जो भी अपडेट होगा, मतलब छोटे से छोटा अपडेट भी आपको मेरी वीडियो में देखने को मिल जाएगा। जैसे Gyan Gaming और Desi Gamer के बीच क्या हुआ वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो पहले मैं आपको दिखाने वाला हूँ जब Shrey yt अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो डाले थे और Skylord अपनी यूट्यूब कम्युनिटी में डाले थे कि Gyan Gaming ने उनको स्ट्राइक दिया। इसके बाद जो देसी गेमर लाइव स्ट्रीम कर रहे थे उनकी लाइव स्ट्रीम पर काफ़ी ज़्यादा स्पैम हो रहा था कि Gyan Gaming ने ही स्ट्राइक दिया है Shrey yt को। और जब ये स्पैम देसी गेमर ने देखा तो वो इसके बारे में क्या कहे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ।
भाई कॉपीराइट इसने दिया है। अरे ब्रो कोई बात नहीं, कॉपीराइट दिया है वो बड़ी बात नहीं, बट तुम्हारे कहने से थोड़े ना होगा भाई, श्रेय कहना पड़ेगा। अगर नहीं कहना चाहता उसको चैनल डूबे, नया चैनल खोलूंगा सोचा है तो मैं क्या बोलूं यार।
इसके बाद देसी गेमर ने Shrey yt की वीडियो पे जाके comment भी किया था कि मैं तेरे साथ हूँ, ऐसा कुछ comment था, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अभी तो ये एडिट किया हुआ है लेकिन पहले कुछ और comment था, शायद कुछ ऐसा comment था कि हम तुम्हारे साथ हैं, उसका नाम बताओ, मतलब जो भी जिसने भी तेरे को स्ट्राइक दिया है हम उसका सोल्यूशन कुछ ना कुछ निकाल देंगे। और जो भी वो comment था उस पर Gyan Gaming काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गए थे, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो कि Gyan Gaming Desi Gamer को क्या कहे।
मेरे को अच्छा लगा भाई, मुझे सबसे अच्छा लगा TSG का।
बोला बंदा जो बोलते हैं ना अच्छा, वो अच्छा नहीं होता
भाई देसी गेमर तू तो एक नंबर की चूतिया है भाई।
हर बोला बंदा अच्छा नहीं होता
भाई वो बंदा सिरे में comment कर रहा है, बोल रहा है भाई यार क्या बोलूं यार ऐसे बंदे को।
बोला बंदा वो अच्छा नहीं होता तो अब अब क्या बोलेंगे सब बोला बोला सारे सारे बाहर आ जाएंगे, सारे बाहर आ जाएंगे।
तेरे को पता है देसी गेमर, तेरा अर्जुन ने एक लाख रुपए लेकर बंदे का चैनल प्रमोशन किया, दिखा वो चैनल मैं दिखाऊं तेरे को चैनल, वो बंदे को बोला था कॉपीराइट दिया नहीं दिया उसको, बता अब बोलूं मैं ये सब कभी नहीं बोलता भाई ये सब यार।
भाई भी बोलेगा
सेकंड हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Skylord और Gyan Gaming के बारे में। तो आपको पता होगा कि जब Shrey yt को स्ट्राइक पड़ा था तो सबसे पहले Skylord ने अपने यूट्यूब कम्युनिटी में लिखा था कि Gyan Gaming ने उनको स्ट्राइक दिया है और एक लाइव स्ट्रीम किया था अपने यूट्यूब चैनल पर। इस लाइव स्ट्रीम में Skylord काफी चीजों के बारे में बात किए थे, मेनली वो बात किए थे Gyan Gaming के बारे में। यहाँ पर वो बताए थे कि Gyan Gaming और Shrey yt के बीच क्या कुछ बातें हुई थी स्ट्राइक से पहले। इस पर Gyan Gaming काफी ज्यादा गुस्सा हुए कि Skylord ने एक तरफ की सुन के लाइव स्ट्रीम स्टार्ट कर दिया अपने चैनल पर, जबकि उनसे पूछा भी नहीं कि दोनों तरफ की स्टोरी क्या है। तो चलिए मैं आपको एक छोटी सी क्लिप दिखा देता हूँ जहाँ पे Gyan Gaming Skylord को रिप्लाई किए।
क्या गाइस मुझे मुझसे अगर कोई गलत हुआ तो मुझे बोलो गाइस यार। इसको भाई मुझे फोन करते एक बार यार, सिर्फ एक बार फोन करते नहीं, आप इतनी बड़ी इंसान हो, आप इतने मुझे टैलेंट है आपके पास, एक बार मुझे फोन नहीं करते इसके भाई यार। कैसे भाई यार, क्या दुनिया है भाई ये, क्या दुनिया है।
गाइस मैं जा रहा हूँ, मैं भी मरने जा रहा हूँ गाइस। ओके, अब आप बताना मेरे कारण क्या।
Bye bye guys, good night.
फिर लोगों ने मेरे को बोला, तुम लोग, लोग बहुत सारे लोग एलिगेशन लगा रहे थे कि तूने ज्ञान से बात क्यों नहीं करी। भाई मैं ज्ञान से कितने दिन से नंबर मांग रहा हूँ उसका, मैं कम से कम सात आठ दिन से ज्ञान के स्ट्रीम में दिखा सकता हूँ। एक लड़की ने खुद बोला था ज्ञान को कि भैया इसका ही तुम्हारा नंबर मांग रहा है, मैं दे दूँ क्या, पर ज्ञान ने मना कर दिया था, बोले कौन इसका, इस टाइप से बोला था उसने, हँसते हुए बोला था, पर फिर भी इस टाइप से बोला था। तो ये बात यहाँ पे आके रुकती है, पर हमारी बात हुई कल, शॉर्ट हो गई पूरी बात, वहाँ पे क्लियर हो गई, जितनी स्ट्राइक थी वो हट गई। और दूसरी बात, मैं उस टाइम इसीलिए इतना एक गुस्से पे हो गया था, गुस्सा आ गया था हमको, क्योंकि देखो ऐसा होता है कि फ्री फायर कम्युनिटी में एक रूल है, तो कोई भी यूट्यूबर किसी को स्ट्राइक नहीं देगा, वो ना हो। और ये बात ज्ञान ने खुद कबूल किया, हाँ स्ट्राइक तो आई है उसकी साइड से, भले उसके मैनेजर ने मारी हो, पर आई ज्ञान की तरफ से ही, तो ये तो डिनाई कर ही नहीं सकता कि स्ट्राइक नहीं आई है। इसमें मैं मानता हूँ ज्ञान की गलती नहीं, उसके मैनेजर की गलती है, मैनेजर उसका चूतिया है, नया मैनेजर ले लेना चाहिए, पर फिर भी मैनेजर को भोसड़ी वाले को बोलना चाहिए था कि भाई ये लोग अपने बंदे हैं, इनको स्ट्राइक मत मारना। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी पकड़ी मैंने इन सब बवाल में जो लोगों ने सोची भी नहीं होगी, जो अपनी समझदार पब्लिक है उन लोगों ने उन पॉइंट को पकड़ लिया और मुझे टैग भी किया इंस्टाग्राम में। लाइक कुछ लोग पूछ रहे थे कि बोले भाई ज्ञान के जो आ, वो थे मैनेजर थे, उनको तो ज्ञान ने बोला था कि जिन वीडियो में गाली है उनको स्ट्राइक मारो, पर इस श्रेय की वीडियो में तो गाली थी नहीं, फिर उनको उसे स्ट्राइक पड़ी इस वाले वीडियोज़ में, ये भी एक लॉजिक वाली बात थी। और दूसरी बात, ज्ञान का मैनेजर इतना चूतिया है कि उसने एक बार पूछा भी नहीं कि भैया एक मिलियन व्यूज हैं इस वीडियो पे, इस पर स्ट्राइक मार दो, मजाक है क्या भाई, तुम बताओ मेरे को।
ऐसे बहुत
सारे पॉइंट खड़े होते हैं जिसको देख के मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है यहाँ पे कौन सही है क्या सही है।
तो चलिए अब हमारी मेन टॉपिक के बारे में बात लेते हैं जो कि है Shrey yt के बारे में। तो Shrey yt के चैनल पर क्या सच में तीन स्ट्राइक पड़ा था, और अगर उनके चैनल पर तीन स्ट्राइक पड़ा था तो वीडियो अपलोड कैसे किए, और साथ ही हम यहाँ पे बात करेंगे क्या ये जो सारा ड्रामा हुआ है क्या ये स्क्रिप्टेड था या फिर रियल था। तो अभी रिसेंटली जी डब्ल्यू मनीष और टोनी स्टार्क अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड किए और वहाँ पर वो सेम टॉपिक के बारे में बात की कि जब Shrey yt को तीन स्ट्राइक पड़ा इसके बाद वो अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड कैसे कर पाए। यहाँ पर वो बताया कि यूट्यूब का एक नियम होता है, अगर आपके चैनल पर तीन स्ट्राइक पड़ जाता है तो आप कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाएंगे, ना ही कोई यूट्यूब कम्युनिटी पे कुछ डाल पाएंगे। लेकिन Shrey yt ने अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड की थी जबकि वो बता रहे थे कि उन पर तीन स्ट्राइक पहले से ही पड़ी हुई है। और कुछ लोग कमेंट्स करके पूछ रहे थे कि क्या ये जो ड्रामा हुआ था वो स्क्रिप्टेड था, क्योंकि लोगों का कहना यह था कि श्रेय की वीडियो अपलोड करने के बाद उनको दोनों ही चैनल पे लगभग बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है। अगर आपने देखा उनका जो मेन चैनल है Shrey yt, वीडियो आने के बाद वहाँ पे लगभग अस्सी हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर उनको गेन हुए, और जो उनका सेकंड चैनल है इस पर फोर्टी नाइन थाउजेंड सब्सक्राइबर थे। लेकिन जब ये वीडियो अपलोड किया उसके बाद वो तीन लाख प्लस अभी सब्सक्राइबर कर चुके हैं अपने सेकंड चैनल पर, मतलब दोनों ही चैनल पर उनके इतने इतने सब्सक्राइबर बढ़े हैं। तो इस पर काफ़ी लोग यहाँ पे comment करना स्टार्ट कर दिए क्या ये सब स्क्रिप्टेड था या फिर ये रियल था। इसमें मैंने अपनी तरफ से कोई भी बातें नहीं रखी हैं, जो भी comment सेक्शन में पूछा जा रहा था या फिर जिस भी क्रिएटर ने इसके बारे में बात की थी वो सारी बातें मैंने आपको इस वीडियो में इंक्लूड की है ताकि आप इसके बारे में अच्छे से सोच सको।
और कोई भी चीज़ करते हो ना सोच समझ के किया करो। कोई बंदा आता है तुमको बोलता है भाई मेरा चैनल डिलीट हो गया है, डिलीट होने वाला है, जाओ मेरा सेकंड चैनल सब्सक्राइब करो, मत किया करो, चूती हो तुम लोग। अगर कोई यूट्यूबर कल को तुमको आके बोलता है ना मेरा सेकंड चैनल सब्सक्राइब करो ये करो, गलती से भी मत करना, सब चूतिया पाए, सब ये चैनल बढ़ाने की निंजा टेक्निक होती है।
उनको खुद को पता रहता है कि कल को हमारा चैनल वापस आ जाएगा, कहीं नहीं जाएगा चैनल। सिर्फ वो नाटक और नौटंकी होती है कि भैया सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब कर दो। वो तुमको बोलता है Twitter पे हैशटैग चलाने का चला दिया करो, पर सब्सक्राइब सब्सक्राइब पहले चुत्तिया मत पाला करो। अब देखो उसका चैनल वापस आ जाएगा, फिर उसका सेकंड चैनल कहाँ जाएगा, गांड माराएगा सेकंड चैनल, सेकंड चैनल बकचोदी अपलोड करेगा, उसका भी छापेगा इसका भी छापेगा, तुम चूतिया बनोगे। फिर मैं कुछ बोल देता हूँ तो लोग बुरा मान जाते हैं, पर ये बात दिल से सोच के देखना, ये बात सही है कि गलत है।
और यहाँ तक मैं आपको सारी चीज़ें बता चुका हूँ। अब आप अपना ओपिनियन बता सकते हो, आप इसके बारे में क्या कहना चाहोगे, आपके जो भी ओपिनियन हो इसके बारे में आप खुले तौर पे comment सेक्शन में बता सकते हो।